हाय मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं लौटी हूँ एक ज़बरदस्त रेसिपी के साथ जिसका नाम है fruit custard. बहुत सारे मेरे व्यूअर्स की क्वेरी है कि कैसे एग्जैक्ट मेजरमेंट्स के साथ fruit custard बनाया जाए ताकि ना वो ज़्यादा गाढ़ा हो ना ही ज़्यादा पतला, एग्जैक्ट मार्केट स्टाइल जैसा fruit custard बने। तो आज वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इस रेसिपी को बनाने से पहले आइए SG Food World को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। अब एक पैन ले लिया है मैंने यहाँ पे और उसमें डाला है मैंने आधा litre full cream milk. Full cream milk ही लें, इससे कस्टर्ड बहुत अच्छा बनता है। ये पैकेट वाला दूध है, आप चाहें तो भैंस का दूध भी ले सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है कस्टर्ड में। हाई फ्लेम पर दूध को बॉईल होने देंगे। इतनी देर में हम जो हमारा कस्टर्ड मिक्सचर है वो रेडी कर लेते हैं। एक बाउल में two tablespoon of custard powder लेंगे, ये वेनिला कस्टर्ड पाउडर है, और उसमें मैंने डाला है थोड़ा गुनगुना करके एक चौथाई कप के करीब दूध। अच्छे से इसको विस्क कर लेंगे। दूध आप चाहें तो आधा लीटर जो दूध गर्म हो रहा है उसके अंदर से भी ले सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा ल्यूकवार्म होना चाहिए। अगर आप डायरेक्ट कस्टर्ड पाउडर दूध में डाल देंगे तो जो लम्स हैं वो बन जाएंगे, गुठलियाँ बन जाएंगी और कस्टर्ड बिल्कुल भी क्रीमी नहीं बनेगा और थिक हो जाएगा ज़्यादा। दूध को बीच-बीच में स्टर करते रहिएगा। और देखिए बॉयल आ चुका है। अब इस फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और धीरे-धीरे करके इसमें जो कस्टर्ड का मिक्सचर है वो ऐड करना है। ध्यान रखिएगा एक ही बारी में ना ऐड करें, लम्स पड़ने का डर रहता है। थोड़ा-थोड़ा ऐड करें और अच्छे से स्टर करते जाएं। एक तो जो इससे कस्टर्ड पाउडर का कच्चापन है वो भी चला जाएगा और क्रीमी टेक्सचर भी भरपूर रहेगा। बस ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, स्टर करते रहना है इस टाइम पे। आपके घर में कोई भी मेहमान आए, ये रेसिपी बहुत ही आसानी से बन जाती है, सबको बहुत ही पसंद आती है। तो अगली बार कोई मेहमान आए ना दोस्तों, तो ये रेसिपी ट्राई करना और उन्हें खुश कर देना। इस टाइम पे आप ऐड कर दीजिए एक तिहाई कप चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे तकरीबन ली होगी 75 ग्राम के करीब। चीनी इसमें कम ही अच्छी लगती है क्योंकि fruits भी जो हैं हम इसमें ऐड करेंगे जब, वो भी बहुत मीठे होते हैं। स्टर करना मत भूलिएगा, अच्छे से स्टर करते रहिए। अगर आप हाई फ्लेम पे बनाएंगे आपको तकरीबन एक मिनट के करीब लगेगा बॉईल होने के बाद, और अगर लो टू मीडियम फ्लेम पर बनाएंगे जैसे मैंने बनाया है तो तीन से चार मिनट तकरीबन। कस्टर्ड बिल्कुल सही कंसिस्टेंसी का बना है या नहीं ये चेक करने के लिए बैक ऑफ द स्पून कीजिए, हल्का सा फिंगर से स्वाइप कीजिए। अगर ये बिल्कुल क्लीन आता है मतलब कस्टर्ड बिल्कुल तैयार है आपका। इस टाइम पे फ्लेम बंद कर दीजिए।
जैसे कि आप देख सकते हैं कि कस्टर्ड में जो कंसिस्टेंसी है वो फ्लोई है, यही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। अब जो कस्टर्ड हमने रेडी किया है उसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसको कूल डाउन होने देना है जब तक कि ये रूम टेम्परेचर पर ना आ जाए। इसको ठंडा करने का आसान तरीका मैं आपको बताती हूँ। एक परात लेंगे, उसके अंदर ये बाउल रखेंगे। बाउल को सेलोफेन शीट से कवर करेंगे, ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगी। अगर नहीं है तो आप फॉइल पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो बड़ी परात है उसमें ऐड करेंगे पानी। नॉर्मल पानी ऐड किया है मैंने, ना ही ठंडा ना ही गर्म। इस तरीके से ठंडा करने में बहुत ही कम टाइम लगेगा, आधा घंटे के करीब। ठंडा होने के बाद आप देख सकते हैं ऊपर जो पपड़ी बन जाती है कस्टर्ड में वो भी नहीं आई है, बिल्कुल थिक नहीं हुआ है। अब बारी आती है बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट की, fruits डालने की। यहाँ पे मैंने डाले हैं डेढ़ कप के करीब चॉप, finely chopped fruits, जैसे कि अंगूर, कीवी, अनार, एप्पल, बनाना, मैंगो। आप अपने मनपसंद के कोई भी fruits ऐड कर सकते हैं, बस ध्यान रखिएगा वो वाटर बेस नहीं होने चाहिए, जैसे कि तरबूज, खरबूजा, ये सब नहीं डलता है इसमें। एक बड़े बाउल में मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है। एक बार कस्टर्ड को अच्छे से स्टर कर लीजिए और इसको रेफ्रिजरेट करिए कम से कम तीन चार घंटे के लिए। रेडी है ये सर्व करने के लिए। एक बार जो आप कस्टर्ड बना लेंगे तो ये कम से कम तीन से चार दिन अच्छे से चल जाएगा आपका। फ्रिज में रख दीजिए इसको, जब भी सर्व करना हो तब निकालें और सर्व करें। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस रेसिपी को शेयर कीजिए। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये रेसिपी। जो मैंने टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर की हैं उसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा और मेरी गारंटी है बहुत टेस्टी बनेगा और आपकी फैमिली को तो बहुत ही पसंद आने वाला है। मिलूंगी अगली बार और नई नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.